और यह कविता कुछ इस प्रकार है। राम और मोहम्मद दो दोस्त थे। दोनों के घर आसपास थे, किंतु दोनों एक टीन के शेड के नीचे मिलते, जो उनके घर के बीच था। वे वहीं मुलाकातें करते हमेशा। दोनों में काफ़ी समानताएं थी, किंतु कुछ फर्क भी थे। जैसे राम कस्त्र में रहता था तो मोहम्मद घर में। राम मदरसे जाता तो मोहम्मद विद्यालय। राम मस्जिद में खुदा की इबादत करता था तो मोहम्मद मंदिर जाकर भगवान को पूजता। और सबसे बड़ा फर्क, एक hindu था तो दूसरा musalman, फिर भी वे दोनों दोस्त थे। रोज मिलते थे, रोज मुलाकातें हो रही थी। दिन हंसी खुशी बीत रहे थे। एक दिन मजहबी दंगों में दंगाइयों ने टीन का शेड तोड़कर राम और मोहम्मद को मार दिया। उनकी लाशों को सड़क पर फेंक दिया। उस दिन राम को मसान में जलाया गया और मोहम्मद को कब्रिस्तान में दफनाया गया। उन दोनों की अंतिम क्रिया में मैं भी था। अब मैं भी कश्मकश में हूं। मैं एक मुस्लिम नाम का hindu लड़का हूं। मेरा नाम है sahil. अब मैं कश्मकश में हूं कि मुझे कौन सा dharm अपनाएगा। मैं मंदिर जाऊं या मस्जिद, मैं कसर में रहूं या घर में, मैं खुदा को पूजूं या भगवान को, भगवान की इबादत करूं, मुझे जलाया जाएगा या दफनाया जाएगा, मुझे नहीं पता। अब दंगा ही करेंगे मेरा फैसला। Thank you guys, thanks for watching. अगर आपको मेरी ये poem पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।